हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मॉर्निंग के जो है तो आठ बज चुके थे और मैंने नहा लिया था क्योंकि ना सर्दी पड़ रही है तो कोई काम ऐसे हो नहीं पाता। तो यहाँ पर कढ़ाई गर्म हो गई थी तो तेल डाला था, तेल गर्म हो गया था तो तेज पात्र और लहसुन डाल दी थी, वो भी चटक गए थे। तो इसके बाद फिर मैंने लहसुन और प्याज और अदरक का पेस्ट डाला है तो इसे ना फ्राई करूँगी। और आज ना मैं मटर पनीर की recipe आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप लोगों को ना ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो भी मेरे चैनल पे भाई बहन हुआ है। और यहाँ पर ना लहसुन, प्याज, अदरक का पेस्ट फ्राई हो गया था, अच्छे से भुन गया था। इसके बाद मैंने ये जो मसाले पीसे थे सिल में में सॉरी खड़ी धनिया और <clears throat> लाल मिर्च, गरम मसाला, ये सारी चीज़ें, हल्दी पाउडर तो बस इनको भी डाल दिया था। मसाले भुन गए थे, थोड़ा टमाटर डाला था एक ठो। टमाटर भी अच्छे से फ्राई हो गए थे। इसके बाद मैंने मटर डाल दिए हैं और मटर ना जो है तो घर में ही मैंने छील कर लिए हैं, उबाल, उबले हुए मटर नहीं है तो यहाँ पर नमक भी डाल दिया स्वाद के अनुसार और इसके बाद जो है तो इसे ढक कर के पाँच मिनट तक मैंने अच्छे से पका लिया है। और अब ना मैं इसमें पानी डाल दूँगी, जितना मुझे चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ी हो ग्रेवी और ना ही ज़्यादा पतली हो। और बस इसे जो है तो पकने के लिए छोड़ दूँगी धीमी आँच में, तब तक मैं अपना आटा लगा लूँगी। और आज ना मैं ऐसे हाथ में कैमरा पकड़ के मैं वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि ना जो है तो धुआँ बहुत ज़्यादा हो रहा था तो कढ़ाई में ना कुछ दिख नहीं रहा था, इस वजह से आप इस वजह से फिर मैंने ना हाथ में ही फ़ोन लेकर के शूट किया है। तो यहाँ पर देखिए ग्रेवी जो है ना मेरी पकने लगी है तो अब मैं इसमें ना पनीर डाल दूँगी और इसे ना धीमी आँच में बिल्कुल पकाऊँगी तो ये ना थोड़ा थिक हो जाएगा, क्योंकि ना अभी पतला दिख रहा है ना। और मुझे ना ना ज़्यादा पतला चाहिए, पतली चाहिए ग्रेवी और ना ही ज़्यादा मतलब गाढ़ी चाहिए तो इस वजह से मीडियम ही रखूँगी। और सर्दी ना बिल्कुल भी धूप नहीं है, मैं जैसे कि आप लोगों से बता दूँ, बिल्कुल भी धूप नहीं होती किसी किसी दिन। तो यहाँ पर देखिए मैंने पनीर को डाल दिया है और इसे ना पकने के लिए छोड़ देंगे अभी। और यहाँ पर ना मैंने डिब्बे में दूध भी रखा है पकने के लिए तो आँच में ना ये धीमी आँच में पक जाएगा, क्योंकि ना थोड़ा सा ही है। और पता है ना मैं रजाई के अंदर वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, इस वजह से ना मेरी सांस फूल रही है। तो यहाँ पर मैं सब्ज़ी को छोड़ देती हूँ पकने के लिए और अंश ना पता नहीं क्या कर रहा था और आज के मैं बैठूँ ना तो सर्दी कम लगती है। तो सब्ज़ी ना मेरी देखिए पक कर के इतनी हो गई है तो इसमें मैं पनीर मसाला डाल दूँगी और इसे मिक्स करके बस तुरंत उतार लेंगे। तो अभी ना मैं उतार के आप लोगों को दिखाऊँगी कढ़ाई को चूल्हा से, क्योंकि ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा धुआँ निकल रहा था। ये देखिए ना ही ज़्यादा पतला है, पतली है सब्ज़ी हमारी और ना ही मतलब गाढ़ी है। तो यहाँ पर मैंने सब्ज़ी को पलट लिया है छोटी वाली कढ़ाई में और धनिया की पत्ती डाल दी है। थोड़ा सा मैं पनीर कद्दूकस करके डालूँगी देखिए, और कितनी बढ़िया दिखने लगी है हमारी सब्ज़ी और बहुत ही टेस्टी बनी थी सच में। तो ये देखिए कितनी अच्छी बनी है ना। तो आइए आप लोग भी आ जाइए खाना खाने के लिए। बस सब्ज़ी बना के रख दूँगी, रोटियाँ बनाऊँगी तो फिर बच्चे और अंश के पापा सभी लोग खाना खा लेंगे।
और अभी ना यहाँ पर देखिए, इवनिंग है ना, तीन बज चुके हैं, उसके बस खाना वाना बनाने के बाद कोई भी मैंने वीडियो नहीं बनाया था। तो यहाँ पर ना मैं चिप्स तल रही थी क्योंकि ना धूप नहीं थी और मौसम इतना ठंडा था तो फिर मन करा कि मतलब चाय पकौड़े बनाओ, पर पकौड़े बनाने का चांस नहीं हो पा रहा था। तो ये ना चिप्स रखी थी तो मैंने कहा चलो ये चिप्स को ही फ्राई कर लेती हूँ और एक साइड मैंने चाय चढ़ा दी है। तो आप लोग आ जाओ, <laughs> इवनिंग का नाश्ता ही हो रहा है, दोपहर का समझ लो मतलब तीन बजे हैं तो दोपहर ही है अभी मतलब इवनिंग भी नहीं हुई है। तो यहाँ पर ये चिप्स हैं तो इनको तल लेती हूँ और अंश के पापा, मैं और अंश, हम लोग चाय पियेंगे। आकृति तो सो रही हैं अभी तो आप लोग भी आ जाओ हमारे साथ चाय पीने के लिए, हमारे साथ। और दिन में ना इतनी ज़्यादा सर्दी हो रही है कि कोई भी वीडियो मतलब शूट करने का मन नहीं हो रहा, धूप बिल्कुल भी नहीं निकल रही है, एकदम गलन वाली सर्दी पड़ रही है, गलन वाली। तो बस इस वजह से ना हम लोग ना रज़ाई में ही थे तो मैंने कहा चलो मतलब गर्मा गर्म कोई मतलब कुछ बनाते हैं तो बस चिप्स थी, मुझे चिप्स ही दिख गई तो मैंने कहा चलो यही मतलब फ्राई कर लेती हूँ, चाय बना लूँगी। तो चाय के साथ में ना अच्छी लगती है खाने में और मौसम हो ना सर्दी वाला, ठंडा मौसम, धूप ना हो तो बस ऐसे मौसम में ना चाय पकौड़े का मन करता है। लेकिन मैंने चाय पकौड़े वगैरह नहीं बनाए थे, मैंने कहा चाय बना लेती हूँ और चिप्स तल लेती हूँ। तो बस यहाँ पर चाय पक गई थी, छान लिए, चिप्स फ्राई हो गए हैं और अभी हम लोग जो है तो चाय पी लेते हैं। सो आप लोग भी आ जाओ।
हेलो हेलो दोस्तों, नमस्ते। और अभी ना इवनिंग के जो है तो नौ बज चुके हैं और मैं अभी आप लोगों से बातें कर रही हूँ। तो पता है ना, इतनी ज़्यादा सर्दी हो रही है कि काम करने का तो मन होता नहीं है तो इस वजह से मैं वीडियो भी नहीं डाल पा रही हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर पा रही हूँ। तो अभी ना रात के नौ बज चुके हैं तो आप सभी को नाइट बोलूँ या इवनिंग बोलूँ। तो अभी जा रही हूँ मैं काम करने के लिए और मेरे ना पड़े हैं बर्तन, ये देखो। और जो है तो चूल्हे की पुताई करनी है, खाना पीना हो गया है हमारा। है तो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे, हम सभी ठीक हैं। और बच्चे मेरे देख रहे हैं मूवी और उन्हीं के साथ में उनके पापा भी लेटे हैं और मैं करने जा रही हूँ अपना काम क्योंकि ना सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है आजकल और आप लोग ना ठंड से बच कर रहिए और अपने बच्चों को बचाइए और घर पर ही रहिए और
तो पता है ना मैं इनकी जैकेट पहनी थी ना तो मैंने उसे ना उतार दिया क्योंकि ना काम करते वक्त ना वो ना गंदी हो जाएगी और धूप निकलती नहीं तो फिर सूखेगी नहीं इस वजह से। और मैंने ना अपना स्वेटर पहन लिया तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ। ये ना आलू लेकर आए थे, देखिए कितने बड़े बड़े आलू हैं मतलब सब्ज़ी में डालो तो एक ही में हो जाएगा ये देखिए। तो मैंने कहा चलो इन्हें झोला से निकाल के मतलब मैं वही बता रही थी आप लोगों से कि इतने बड़े आलू लेकर आए हैं कि मतलब एक ही आलू में काम हो जाएगा। तो <clears throat> मतलब सब्ज़ी में डालेंगे तो एक ही की ज़रूरत पड़ेगी, दो की नहीं ज़रूरत पड़ने वाली क्योंकि ना इतने बड़े बड़े हैं। तो बस ये जो आलू है तो मैं इन्हें निकाल के रख देती हूँ, प्याज भी डली है तो बस इस डलिया में रख देंगे और इसके बाद जो है तो फिर मैं बर्तन धुलूँगी, क्योंकि ना बर्तन तो आपने देखे कितने सारे हो रहे हैं। तो ये जो प्याज आलू थे तो मैंने निकाल दिए हैं डलिया में और लहसुन और प्याज भी निकाल के रख दी है और इसके बाद जा रही हूँ बर्तन धोने के लिए। और ये झोला को रख दूँगी एक साइड तहा करके, वरना चूहे काट देंगे यहाँ पर रखे से, रखने से। तो अभी जो है तो देखिए मैंने सारे बर्तनों को मांज लिया है और अभी ना इनको धुल करके रख देती हूँ। तो मैंने ना अभी समर चलाया था क्योंकि ना ठंडी बहुत ज़्यादा हो रही है तो पानी भी बहुत ज़्यादा ठंडा है तो इस वजह से गरम गरम ही पानी चला करके मैं बर्तन धो रही हूँ। तो आधे बर्तन मेरे धुल गए हैं, इन्हें भी धुल करके रख दूँगी। इसके बाद जा कर के चूल्हे की राख उठा करके चूल्हे में पुताई करके फिर लेटूँगी। तो यहाँ पर आ गई हूँ तो बस ये चूल्हे में जो मतलब इतना ज़्यादा सामान फैला हुआ है, खाना पीना बनाओ ना तो बहुत ज़्यादा सामान फैल जाता है तो बस इसे हटा करके रख दूँगी, सामान जो है तो सेट कर दूँगी। इसके बाद फिर ये जो चूल्हा की राख वगैरह ऐसे उठा लेंगे और अभी ना इसी की पुताई कर दूँगी। और पता है ना शाम से ही कोहरा होने लगता है, इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है कि मतलब शाम से ही दिन अगर डूबा इसके बाद तुरंत से कोहरा होने लगता है, तो ना बहुत ज़्यादा कोहरा है बाहर। तो चलिए जल्दी से जो है तो झाड़ू वाड़ू लगा कर के राख भर लेती हूँ पहले चूल्हा की और इस, इसमें पुताई कर दूँगी। तो बस ना राख थोड़ा गर्म थी तो इस वजह से मैंने कचड़े वाले इससे ही भरा है, क्योंकि ना चूल्हा तुरंत खाना वाना बनाया, इसके बाद थोड़ा ही मतलब यहीं पर बैठे रहे हैं तो आँच में। और इसके बाद जो है तो अभी उठा रही हूँ ना तो राख जो है तो गर्म थी तो बस इसे कचड़े वाले इससे उठा लिया। और चलिए चूल्हा में पुताई कर देती हूँ जल्दी से। और <laughs> पता है ना ये काम करने में ना बहुत ज़्यादा आलस आती है, सुबह अगर छोड़ दो ना अभी ये काम ना करो चूल्हा बर्तन तो सुबह तो और ज़्यादा लेट हो जाता है, क्योंकि ना सर्दी पड़ रही है तो उठती भी मैं आठ बजे ही हूँ, क्योंकि ना ठंडी में उठने का मन ही नहीं करता इतनी जल्दी मतलब सुबह उठने का, तो आठ बजे उठती हूँ मैं, सच बता रही हूँ आपसे, क्योंकि ना इतना ज़्यादा कोहरा होता है, ठंडी भी होती है, लाइट भी नहीं रहती है। तो बस चूल्हा में पुताई कर दी है। यहाँ मेरे हाथ ना बहुत ज़्यादा ठंडे हो रहे थे तो फिर मैंने कहा चलो आग को जला लेती हूँ। और अभी ना टाइम मुझे पता नहीं है, क्योंकि मैंने जब आप लोगों से बताया था कि नौ बज रहे हैं तो तब तो नौ ही बजे थे और साढ़े दस का टाइम होगा शायद, आधा घंटा या एक घंटा तो लग ही जाता है ये सब काम करने में। तो बस यहाँ पर मैंने कहा हाथ पैर सेंक लेती हूँ आग जलाकर, इसके बाद फिर लेटूँगी। तो आवाज़ आ रही होगी बैकग्राउंड से तो थोड़ा इग्नोर करना प्लीज़। और यहाँ पर देखिए हाथ पैर सेक रही हूँ, आग बहुत तेज़ी से जल रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था। और पता है ना सर्दी में ये लगा रहता है कि मतलब आग आग के पास ही बैठे रहो अगर धूप नहीं है, अगर धूप होती है तो फिर ये लगता है कि मतलब धूप में ही बैठे रहो।
क्योंकि ना इस टाइम ना मतलब आठ दस दिन से बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है ना। तो चलिए फिर मैं हाथ पैर सेक करके और जा रही हूँ सोने के लिए। तो बच्चे ना मेरे सो गए हैं शायद, मैंने देखा नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मेरे आकृति जो है सो गई है, अंश जग रहा है। तो मैं भी सो, सोने जा रही हूँ। सो आप सभी को bye bye, good night. Video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। कल मिलेंगे, बाय, गुड नाइट।